Hello guys, welcome to Abhipedia powered by Abhimanyu IAS. दोस्तों, RAJASTHAN ADMINISTRATIVE SERVICES EXAM अभी अभी रिजल्ट आया, RAJASTHAN ADMINISTRATIVE SERVICES का रिजल्ट आया। राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन ने इस रिजल्ट को रिलीज किया और अगर मैं बात करूं, बहुत सारे एस्पिरेंट्स ने इस एग्जाम को क्रैक किया। बहुत सारे एस्पिरेंट ऐसे भी थे जो राजस्थान से बिलोंग नहीं करते हैं, बट उन्होंने इस एग्जाम को दिया, अटेम्प्ट किया और क्रैक किया, क्योंकि एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन भारत के किसी भी राज्य का कोई भी एस्पिरेंट जो है वो दूसरे राज्य का CIVIL SERVICES का एग्जाम दे सकता है। तो राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन द्वारा ये जो नोटिफिकेशन था 2018 में निकाला गया था, बट जिसका जो प्रोसेस है वो 2021 में जाके कंप्लीट हुआ। वो क्यों? क्योंकि एक केस फाइल हो गया था। पहले कोविड आ गया, उसके बाद जब दिसंबर 2020 में डेट्स रखी गई, इंटरव्यू की डेट्स यहाँ पर राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा रखी गई, तो कुछ केसेस के चलते हुए कोर्ट ने स्टे लगाया और आगे बढ़ता गया। उसके बाद इंटरव्यू कंडक्ट हुआ और फाइनली अभी रिजल्ट आ चुका है RAJASTHAN ADMINISTRATIVE SERVICES 2018 का। अब 2018 में आया था, वैकेंसीज अच्छे लेवल पे थी, 400-500 वैकेंसीज आई थी, तो अब आगे भी आएगा। तो बहुत सारे ऐसे बच्चे हैं, बहुत सारे ऐसे एस्पिरेंट हैं जो अदर स्टेट का CIVIL SERVICES का एग्जाम देते हैं, जो बिलोंग तो किसी राज्य से करते हैं और अदर स्टेट के, अदर स्टेट का एग्जाम देते हैं, क्योंकि एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन किसी भी राज्य का कोई भी एस्पिरेंट यहाँ पे एग्जाम दे सकता है। अब ऐसे कैसे? देखिए, जब आप किसी स्टेट के CIVIL SERVICES EXAM के लिए जाते हैं तो डिफरेंस क्या रहता है? मेनली जो पैटर्न रहता है वो यूपीएससी जैसा ही रहता है, सिलेबस जो रहता है वो यूपीएससी जैसा ही रहता है। अब डिफरेंस क्या होता है? आप किसी स्टेट से बिलोंग करते हो और आप किसी दूसरे स्टेट के लिए जा रहे हो तो डिफरेंस क्या रहेगा? देखिए, सिलेबस ऑलमोस्ट सेम रहता है, कुछ डिफरेंस रहता है, वो स्टेट, वो डिफरेंस रहता है उस स्टेट की लैंग्वेज का और स्टेट की जीके का, स्टेट जनरल नॉलेज का डिफरेंस यहाँ पे रहता है। अब जिस भी स्टेट के एग्जाम के लिए जाओगे आपको स्टेट का जीके, वहाँ के कल्चरल इवेंट्स, वहाँ का जो कल्चर है, हिस्टोरिकल है, और यहाँ का वहाँ का जो करंट अफेयर्स है वो आपको पढ़ना पड़ेगा, वो आपको रीड आउट करना पड़ेगा आप किसी भी स्टेट के एग्जाम के लिए जाओगे। इसके अलावा कुछ ज़रूरी नहीं होता, उसके अलावा हर स्टेट का पैटर्न डिफरेंट होता है। किसी स्टेट में जो सी सेट होता है, किसी स्टेट में मेंस में कम एग्जाम होते हैं, किसी में ज़्यादा होते हैं, ये सब डिफरेंस यहाँ पे रहता है। तो RAJASTHAN ADMINISTRATIVE SERVICES की बात करें तो अगर आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हो और अन्य राज्य की STATE CIVIL SERVICES का एग्जाम देना चाहते हैं और आपको कुछ प्रॉब्लम आ रही है, तो यहाँ पे Abhipedia which is powered by Abhimanyu IAS, Abhimanyu IAS जो कि पिछले 22 सालों से इस फील्ड में काम कर रहा है और 1500 से ज़्यादा सिलेक्शन दे चुका है in the field of civil services and state civil services. और अभिपीडिया आपके लिए लेके आया है एक online exam course, online preparation course which will help you to crack the state civil services exam of any state, जिसके अंदर हम आपको हर स्टेट का जीके, जिस भी स्टेट के लिए आप एग्जाम देना चाहेंगे आपको उस स्टेट का जीके कवर अप करवाया जाएगा, ताकि आप उस स्टेट के एग्जाम को इजीली वे में क्रैक कर पाओ। तो अभी पीडीए आपके लिए इस कोर्स को लेके आया a combined state civil services exam preparation course, जिसमें prelims plus GS, prelims mains दोनों का जीएस प्लस सीसेट का कंप्लीट प्रिपरेशन आपको करवाया जाएगा। प्री कम मेंस का कोर्स है ये, और इसके बारे में अधिक जानकारी मैं आपको अंत में देता हूं। फिलहाल आज हम बात करेंगे RAJASTHAN ADMINISTRATIVE SERVICES की, कि RAJASTHAN ADMINISTRATIVE SERVICES का जो एग्जाम होता है ये दोबारा कब आने के चांसेस हैं और इसमें क्या सिलेक्शन प्रोसेस रहता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहता है, क्या क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया रहता है। तो आज हम जानेंगे RAJASTHAN ADMINISTRATIVE SERVICES के द्वारा के बारे में। RAJASTHAN ADMINISTRATIVE SERVICES का जो एग्जाम है ये राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा ऑर्गेनाइज करवाया जाता है। बेसिकली हर स्टेट में ही अपना एक पब्लिक सर्विस कमीशन है, तो हर स्टेट का जो CIVIL SERVICES का एग्जाम होता है वो उस स्टेट में निर्धारित पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा ही कंडक्ट करवाया जाता है। तो this is the basically the history of the Rajasthan Public Service Commission. ये कब बनाया गया इसको लेके पेपर में क्वेश्चन नहीं आएगा, पर फिर भी मैं आपके लिए यहाँ पे इंफॉर्मेशन शेयर कर रहा हूँ कि किस तरह से ये बना। आगे बात करें तो RAJASTHAN ADMINISTRATIVE SERVICES का जो एग्जाम है इसको हम RAS भी बोलते हैं और इसको हम Rajasthan state and subordinate service combined competitive examination भी बोला जाता है। Rajasthan state and subordinate services combined competitive exam ये भी हम यहाँ पे इसको बोलते हैं। तो मैंने दूसरा नाम भी आपको बता दिया है कि यहाँ की आपको किसी तरह की कंफ्यूजन ना हो कि RAS डिफरेंट चीज़ है और Rajasthan state and subordinate service combined competitive exam ये डिफरेंट चीज़ है। नहीं, दोनों सेम है, दोनों सेम है। आगे बात करेंगे तो एज लिमिट क्या होती है, क्या यहाँ पर रहता है। तो देखिए एज लिमिट की बात करूं तो एज लिमिट बेसिकली रहती है 21 टू 40 इयर्स, 21 टू 40 इयर्स मिनिमम आपकी जो आयु है वो 21 वर्ष की होनी चाहिए और अधिकतम आपकी आयु 40 वर्ष की हो सकती है। बट अगर आपके पास कोई कैटेगरी है, आपके पास कोई रिजर्वेशन है, आप एससी, ओबीसी, एसटी या किसी अन्य कैटेगरी से बिलोंग करते हो तो आपको यहाँ पर कुछ रिलैक्सेशन मिल जाएगा, that is according to your category. तो आप देख सकते हो। और नॉन गैजेटेड पोस्ट अगर निकल के आती है, पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा निकलती है, तो उसके लिए जो 25 है उसके लिए कम से कम आयु 25 होनी चाहिए, 25। आगे बात करें तो क्वालिफिकेशन की, भारत की किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से आपने ग्रेजुएशन का डिग्री किया हो, ठीक है, ग्रेजुएशन डिग्री आपके पास होना चाहिए भारत की किसी भी मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से, इतना ही बेसिकली रिक्वायर्ड है, ठीक है, इतना ही यहाँ पे रिक्वायर्ड है। आगे बढ़ेंगे तो सिलेक्शन प्रोसेस की बात करते हैं। अब सिलेक्शन प्रोसेस में क्या रहता है? सिलेक्शन प्रोसेस में तीन फेजेस होते हैं। सबसे पहले प्रीलिम्स का एग्जाम, उसके बाद मेंस का एग्जाम, उसके बाद पर्सनालिटी टेस्ट या इंटरव्यू जिसको हम बोलते हैं। बेसिकली हर स्टेट, हर CIVIL SERVICES EXAM में यही पैटर्न रहता है, चाहे मैं यूपीएससी की बात करूं चाहे STATE CIVIL SERVICES की बात करें, तो हर स्टेट में यही तीन प्रोसेस होते हैं। अब बट इनके अंदर चेंजेस होते हैं। अब इनके अंदर जैसे कि हम सबसे पहले प्रीलिम्स की बात करते हैं, यूपीएससी में देखूं तो वो एक जीएस का पेपर होता है, एक सीसेट का पेपर होता है। बट यहाँ पे RAJASTHAN ADMINISTRATIVE SERVICES में राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन के द्वारा सिर्फ एक पेपर रखा गया है। तो एक ही पेपर होता है, एक ही पेपर होता है। वो पेपर जो होता है वो होता है general knowledge and general science का। General knowledge and general science का एक पेपर होता है जो कि 200 नंबर का होता है और तीन घंटे आपको मिलते हैं। पेपर ऑब्जेक्टिव टाइप रहेगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन आपके सामने आते हैं, ठीक है। 200 नंबर का पेपर है, तीन घंटे का समय मिलता है general knowledge and general science का। और ये जो प्रीलिम्स का पेपर है ये स्क्रीनिंग के लिए है, यानी कि इसके मार्क्स फाइनल सिलेक्शन में काउंट नहीं होते। ये एग्जाम आपको सिर्फ मेंस तक पहुंचाएगा, मेंस तक, यानी कि अगर आप प्रीलिम्स में अच्छा खासा स्कोर ले आते हो तो आप मेंस के लिए एलिजिबल हो। अगर आप मेंस जब दोगे तो आपका जो फाइनल सिलेक्शन होगा वो मेंस के ऊपर ही निर्भर करता है, प्रीलिम्स सिर्फ आपको मेंस तक लेके जाएगा। तो general knowledge and general science यहाँ पे पूछा जाता है, 200 नंबर का पेपर आता है, तीन घंटे का समय मिलता है, तीन घंटे का समय यहाँ पे मिलता है, इस बात का ध्यान रखिएगा। और नेगेटिव मार्किंग भी होती है। नेगेटिव मार्किंग कितनी होती है? One by third, one by third यहाँ पर आपका नेगेटिव मार्किंग भी रहेगा, वन बाय थर्ड आपका नेगेटिव मार्किंग रहेगा। अगर आप किसी प्रश्न को गलत आंसर कर देते हो तो आपका नेगेटिव भी कर दिया जाएगा। आगे बात करेंगे मेंस की। अब मेंस में यहाँ पे चार पेपर होते हैं। मेंस में यहाँ पे चार पेपर होते हैं 200 200 नंबर के, 200 200 नंबर के चार पेपर, तीन तीन घंटे सबके लिए मिलते हैं, ठीक है। ये रहेंगे डिस्क्रिप्टिव टाइप, यानी कि subjective type, subjective type paper होते हैं चारों के चारों। सबसे पहले जीएस का पेपर होता है, जीएस वन दो सौ नंबर का तीन घंटे, उसके बाद जीएस टू होता है 200 नंबर का, उसके बाद जीएस थ्री होता है 200 नंबर का, और जो चौथा पेपर होता है वो होता है general Hindi and general English का, अगेन 200 नंबर का, general Hindi and general English का। तो टोटल चार पेपर होते हैं 200 200 नंबर के, तीन तीन घंटे का समय मिलता है। 800 नंबर का आपका मेन्स का एग्जाम होता है, 800 नंबर का आपका मेन्स का एग्जाम यहाँ पे रहता है, ठीक है, 800 नंबर का। अब इसमें किस तरह के क्वेश्चन आते हैं? इसमें कुछ तरह, कुछ ब्रीफ क्वेश्चन आएंगे, कुछ मीडियम आएंगे, कुछ लॉन्ग आंसर वाले क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। कुछ ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आपको पूछे जाएंगे। बेसिकली ग्रेजुएशन लेवल तक का डाटा आपसे पूछा जाता है, और जो आपका हिंदी और इंग्लिश होता है ये आपको प्लस टू लेवल तक का पूछा जाता है, ये आपका सीनियर सेकेंडरी लेवल का पूछा जाता है, ठीक है। और हर एग्जाम के लिए आपको मिलेंगे तीन तीन घंटे, थ्री थ्री आवर्स आपको दिए जाएंगे for the every exam, for the every exam. यहाँ पे आपको तीन तीन घंटे का समय मिलेगा। अगर आप मेंस को क्रैक कर पाते हो तो उसके बाद आप आगे चले जाते हो इंटरव्यू के लिए। इंटरव्यू बोल सकते हैं, पर्सनैलिटी टेस्ट बोल सकते हैं। कितने नंबर का होता है? सौ नंबर का होता है। सौ नंबर का ये है, आठ सौ नंबर का आपका मेंस है। टोटल नौ सौ में से आपकी सिलेक्शन होती है। टोटल नौ सौ में से जो ज़्यादा बेटर स्कोर करेगा उसकी सिलेक्शन यहाँ पे हो जाएगी। तो आठ सौ प्लस सौ, नौ सौ नंबर का आपका सिलेक्शन यहाँ पे होना है। तो पर्सनालिटी टेस्ट में भी आपको अच्छे नंबर पे अपीयर होना है और मेंस में, प्रीलिम्स में आपको अच्छे नंबर लेने पड़ेंगे अगर आप RAJASTHAN ADMINISTRATIVE SERVICES का एग्जाम क्रैक करना चाहते हैं। पेपर का जो लैंग्वेज है, पेपर बाई लैंग्वेज होगा, इंग्लिश और हिंदी दोनों में पूछा जाएगा आपको। बट ऐसा नहीं है कि एक पेपर आप, आधा पेपर आप किसी में लिख रहे हैं, आधा पेपर आप किसी में लिख रहे हैं। आपको एक ही भाषा में लिखना पड़ेगा, either in English either in Hindi, एक ही भाषा में आपको लिखना है। इस बात का ध्यान आपको रख लेना है, एक ही लैंग्वेज में आप लिखेंगे।
तो पर्सनैलिटी टेस्ट और viva voce of the hundred marks and interview भी बोल सकते हैं हम इसको हंड्रेड मार्क्स का, और चार पेपर होते हैं मेंस में, इनको ध्यान में रखिएगा। तो ये RAJASTHAN ADMINISTRATIVE SERVICES की अगर हम मैंने बात की आज, अगर किसी को डाउट रहा हो तो you can write in the comment section. आगे बात करेंगे अभिपीडिया के स्कोर्स की। तो जैसे मैंने बताया अभिपीडिया आपके लिए लेके आया है एक combined state civil services exam preparation course. इस एग्ज़ाम के चलते हुए आप किसी भी स्टेट का CIVIL SERVICES का एग्ज़ाम क्रैक कर सकते हैं। ये एग्ज़ाम आपको, ये जो कोर्स है ये आपको एग्ज़ाम को क्रैक करने में डेफिनेटली हेल्प करेगा, क्योंकि अभिपीडिया पिछले 22 सालों से इस फील्ड में काम कर रहा है और 1500 से ज़्यादा सिलेक्शन हम दे चुके हैं, टॉप रैंकर्स भी प्रोड्यूस किए हैं, नंबर वन नंबर टू, ये अभिपीडिया प्रोड्यूस कर चुका है ऑलरेडी, अभिपीडिया ऑलरेडी परचेज प्रोड्यूस कर चुका है। तो यहाँ पे एक बेस्ट अच्छे लेवल पर हम आपके लिए कोर्स लेके आए हैं, जो कि ABHIMANU IAS की एक्सपर्ट फैकल्टीज़ के द्वारा आपको ये लेक्चर्स जो है प्रोवाइड करवाए जाएंगे, ऑनलाइन लेक्चर्स आपको प्रोवाइड करवाए जाएंगे। क्लियर। आगे देखें तो ये जो कोर्स है इसका ड्यूरेशन रहेगा छः महीने का। छः महीने का इस कोर्स का ड्यूरेशन है, सिक्स मंथ का कोर्स ड्यूरेशन है, छः महीने का आपका कोर्स का ड्यूरेशन रहेगा, जिसमें आपको जनरल स्टडीज़ पूरा का पूरा प्री प्रीलिम्स के लिए, मेंस के लिए, सी सेट उसके साथ साथ आपको पूरा का पूरा कवर कराया जाएगा, और स्टेट का जीके भी, स्टेट का जीके भी। तो आज ही आप ले सकते हैं अपना फ्री फ्री ट्वेंटी डेज़ का ट्रायल। ऐसा नहीं है कि आपको आज ही क्लासेस देखते हैं और आज ही पैसे देने हैं, ठीक है। ट्वेंटी डेज़ का फ्री ट्रायल आप ले सकते हैं, यानी कि एक अच्छा खासा टाइम आपको अपना डिसीजन लेने के लिए दिया जा रहा है। तो आज ही अपना डेमो बुक कराएं, आज ही अपना डेमो बुक करें। That is the module wise course of the modern history यहाँ पे ऑनगोइंग है, तो इसके लिए आज ही अपना आपको रजिस्टर कराएं। The link is in the description, link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। फिर भी प्रॉब्लम आती है तो you can write in the comment section, आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं अपना किसी भी तरह का डाउट। तो join the toppers league of ABHIMANU IAS for the next RAJASTHAN ADMINISTRATIVE SERVICES, क्योंकि जो नोटिफिकेशन है वो बहुत जल्दी आएगा, क्योंकि लास्ट 2018 में आया था, तो अब यहाँ पे वैकेंसी आएगी और अच्छी खासी वैकेंसी आएगी और ज़्यादा प्रोसेस टफ नहीं है RAJASTHAN ADMINISTRATIVE SERVICES का। अगर आप सी सेट में वीक है, मैथ रीजनिंग में वीक है, तो, तो आपके लिए बहुत ही अच्छा है RAS, क्योंकि इसमें तो सी सेट होता ही नहीं है। तो डेमो मॉड्यूल कोर्स ऑनगोइंग है हमारा मॉडर्न हिस्ट्री का, आज ही अपना डेमो बुक कराएं, जिसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो it's all for today, thank you so much.